इस लेक्चर में आपको दो मेजर टाइप बताने वाला हूँ। एक होती है primary data की टाइप, एक होती है secondary Data की टाइप, यानी कि primary data versus secondary data. Primary data का मतलब ये है कि जब एक डेटा प्रोड्यूस हो रहा है and you are analysing that data and on site आप उसको प्रोड्यूस भी कर रहे हैं या अपने एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू आपने डेटा खुद से प्रोड्यूस भी किया है, इसको बोलते हैं primary data. यानी कि ऐसा डेटा जो आपका अपना डेटा है, आप उसी पे एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी data science या डेटा एनालिटिक्स जिसमें आप डेटा खुद से प्रोड्यूस करते हैं या कलेक्ट करते हैं या मेजर करते हैं, या ऐसी जगह जहां पे आप डेटा कलेक्ट करके खुद को एनालाइज भी कर रहे हैं डेटा को, उसको हम primary data बोलते हैं। जगह से मुराद वो टूल्स, वो सॉफ्टवेयर जहां पे आपने डेटा को एनालाइज करना है और आप सोल कंट्रीब्यूटर हैं उस डेटा को कलेक्ट करने के भी, जैसे सर्वेज होते हैं और गूगल फॉर्म्स वगैरह होते हैं। दूसरी साइड पे आता है secondary Data. Secondary Data एक ऐसा डेटा होता है जो किसी का डेटा हो, यानी कि आपका नहीं है, आपने किसी से वो डेटा लिया है और उस डेटा पे आप एनालिसिस कर रहे हैं। जैसे आजकल आप गूगल के ऊपर जाएं तो गूगल डेटा सेट का, अ, जो डेटा सेट सर्च लिखेंगे तो आपके पास एक सर्च इंजन आ जाएगा। केगल पे काफ़ी डेटा सेट्स पड़े हैं, लोगों के डेटा, किसी ने पब्लिश किया डेटा, आप वो वाला डेटा उठा लें, इसको हम बोलते हैं secondary Data. सेकेंडरी और प्राइमरी, ये दो मेजर टाइप्स हैं डेटा की, जिसकी बेस पे आपके एनालिसिस का पता चलता है। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और हम यहाँ पे दोनों टाइप्स को और भी इंसाइटफुल होके देखते हैं। इंसाइटफुल होके देखने से मुराद ये होगा कि हम इसको ऐसे समझेंगे जैसे हमारे पास प्राइमरी एंड secondary Data जो है वो बिल्कुल फर्स्ट टाइम आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे डेटा कलेक्शन की टाइप, इसमें भी पहली जगह जो आएगी वो आएगी primary Data की, primary Data, और सेकंड है हमारे पास जो टाइप वो है secondary Data, यानी कि ऐसा डेटा जिसके सोल कंट्रीब्यूटर, यानी कि आपका अपना डेटा आप हैं, यानी कि you collected that data, collected the data. Collected में आ जाता है मेजर, काउंट, सर्वे एटसेट्रा, जो भी हमारे पास टर्म्स जो यूज होती हैं उसको बोलते हैं primary Data. और अब primary Data तब होगा जब आप कलेक्ट करने वाले भी हों और आप उस पर एनालिसिस करने वाले भी हों। और मेनली जब आप primary Data के ऊपर काम कर रहे होते हैं तो आपका एक एम होता है जिसकी बेस पे डेटा कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। ये दो तीन पॉइंट्स जो हैं अगर आपके माइंड में बैठ जाते हैं तो आपको primary Data क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और जैसा मैंने पहले आपको बताया कि secondary Data, secondary Data क्या होता है, कोई बताना चाहेगा?
बिल्कुल आप में से काफ़ी लोगों के जो आंसर आ रहे हैं कि किसी का डेटा, यानी कि ये जो secondary Data होगा दिस वुड बी किसी का डेटा, किसी का डेटा, यानी कि you did not collect the data, you did not collect this data. Data का जो ऑनर है वो कोई और है, owner of the data is not analyzing the data, या उस डेटा के ऊपर जो एनालिसिस वगैरह चल रहा है वो ऑनर नहीं कर रहा बल्कि दूसरे लोग कर रहे हों, तो उसको हम secondary Data बोलते हैं, ठीक है। और secondary Data के अंदर सारा ऐसा डेटा जो भी इंटरनेट के ऊपर पड़ा हुआ है, यानी कि आप सर्च करते हैं, गूगल पे गए हैं, गूगल पे जाने के बाद आपने सर्च किया कि जी डेटा किस चीज़ का, कोविड नाइन्टीन का मुझे मिल जाए। अब ये जो कोविड नाइन्टीन का आपको डेटा मिला है, इसका मतलब ये नहीं कि आपने गूगल पे सर्च किया और आपने डेटा निकाला, नहीं, ये जो डेटा कलेक्ट किया क्या ये आपने किया है? अगर आपने नहीं किया, किसी और ने किया, then this will be called as secondary data. आप क्या कर रहे हैं, आप सिर्फ उस डेटा को गूगल के थ्रू सर्च कर रहे हैं, आपने गूगल से डेटा सर्च किया, डेटा को निकाला नहीं है। So that's a clear line between primary and secondary data, ठीक है जी, यहाँ पे समझ आ गई। अब इसको और मद्देनज़र रखते हुए primary versus secondary data के अंदर आपके पास कई टाइप्स आ जाती हैं, ठीक है। अब इसके अंदर सबसे पहली चीज़ हमारे पास, जब भी आप primary Data की बात करते हैं, स्पेसिफिकली primary Data, तो ये इसके अंदर कुछ स्पेसिफिक खसूसियात हैं, ठीक है। सबसे पहली ये है कि जो रिसर्च कंडक्ट करते हैं और एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, रिसर्च एंड एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू जो डेटा आपके पास कलेक्ट होता है वो आपका अपना डेटा है, that is why this is called primary data. Second जो है आपके पास, अगर आप किसी के साथ कोई इंटरव्यू स्केड्यूल करते हैं और उस इंटरव्यू में कोई डेटा कलेक्ट करते हैं, इंटरव्यू डेटा कलेक्शन, और आपकी वो रिसर्च में आ रहा है या आप उसके पहले वो वाले इंसान हैं जिन्होंने उस इंटरव्यू क्वेश्चनेयर को यहाँ पे क्वेश्चन पूछने के बाद टिक मार्क किया या डेटा कलेक्ट किया, so this is also called primary data, ठीक है। और primary Data तब आपका primary Data है जब आप प्राइमरी रीएजेंट्स, जो लैब के रीएजेंट्स होते हैं ना, रीएजेंट्स, वो जिसने परचेज किए हैं डेटा उसकी मिल्कियत में आ जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक तजर्बा करना है, मैंने एक तजर्बा करना है कि जी मैं माउस को, माउस को एक एंटीबायोटिक देता हूँ, एंटीबायोटिक देता हूँ तो जिस लैब में मैं काम कर रहा हूँ ना, जिन्होंने रीएजेंट परचेज किए हैं या जिनका खर्चा हुआ है, डेटा उनका ही होगा, ठीक है। ज़ाहिर बात है अगर आपने कलेक्ट किया तो आपको वो पैसे दे रहे हैं सैलरी के थ्रू, ठीक हो गया। और जो लोग पैसे खर्च रहे हैं आपकी रिसर्च पे, वो जिन्होंने माउस परचेज करके दिया, रीएजेंट्स वगैरह, केमिकल्स वगैरह परचेज करके दिए लेबॉर्ट्री के, या आपको इक्विपमेंट दिया है, इक्विपमेंट के अलावा आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर दी है, ज़ाहिर बात है वो पैसों से आई है। मतलब ये कि उस पर यूएस डॉलर्स वगैरह या यूरोज लगे हैं या पीकेआर या whatever they currency they used वो लगे हैं, ठीक है। अब आप ज़रा अंदाज़ा लगाएं कि वो जो प्राइमरी रीएजेंट वगैरह परचेज कर रहे हैं, डेटा उनका है, और जो लेबॉर्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं डेटा भी उनका है, ठीक है। सो एट the end जो डेटा वहाँ पे आ रहा है ना, वो उस इंडस्ट्री या उस इंस्टीट्यूट की मिल्कियत होता है, ठीक है, इंस्टीट्यूट की। मिसाल के तौर पे आगा अगर अगर आप एक रिसर्च यूनिवर्सिटी के अंदर काम कर रहे हैं या यूनिवर्सिटी के अंदर या रिसर्च सेंटर के अंदर, और आप कोई डेटा जनरेट कर रहे हैं, वो आपका अपना डेटा नहीं है, आप एनालिसिस कर रहे हैं, लेकिन वो उस यूनिवर्सिटी के अंदर वो उनका primary data है, ठीक है। समझ आ गई बात की? So these are few things research centre या इंस्टीट्यूट के अंदर, यानी कि एक्सपेरिमेंटल डेटा जो आपका आता है। फिर इसी के अंदर आप अगर नंबर फोर क्वेश्चनेयर बना रहे हैं, क्वेश्चनेयर क्वेश्चनेयर आपने बना लिया और वो क्वेश्चनेयर आपने गूगल फॉर्म पे डाल दिया, और आप ये गूगल फॉर्म का लिंक लोगों को भेज रहे हैं कि भाई ये फिल कर दो, हमारी रिसर्च के लिए ज़रूरी है। लोग उसे फिल करते हैं, वो जो डेटा आया है ना, वो भी आप उसके मेन क्वेश्चनेयर जिन्होंने बिल्ड किया है, आप उसके कलेक्टर हैं, गूगल नहीं है, ये आप हैं। गूगल का आपने फॉर्म जो है वो एक टूल के तौर पे यूज़ किया है, so that data belongs to you. ये भी एक primary data की एग्जाम्पल है। फिर इसके बाद नंबर फाइव पे ऑडियो का डेटा, वीडियो का डेटा, ये आजकल जो पॉडकास्ट हो रहे हैं, जो पॉडकास्ट कर रहा है उस पर खर्चा कर रहा है, ये डेटा उनको बिलोंग करता है और उनका वो primary data है, ठीक है। फिर कोई भी इन्वेस्टिगेटेड प्रोडक्ट करनी है, टिश्यू सैंपल लेने हैं और whatever they need to conduct, वो सारे के सारा primary data में आ जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब secondary data क्या हुआ? secondary data एक ऐसा डेटा होता है ऑब्वियसली जो किसी ने कलेक्ट किया, किसी ने कलेक्ट किया और आपने यूज कर लिया, सिंपल, ठीक है। सेकेंडरी यूजर, अगर आप सेकेंडरी यूजर हों, सेकेंडरी यूजर क्या आपने कलेक्ट नहीं किया, किसी ने कलेक्ट किया, आपने उसे यूज कर लिया, इसको बोलते हैं secondary Data. अब अक्सर औकात ऐसे होता है कि रिसर्च पेपर के अंदर एक बंदा डेटा कलेक्ट कर रहा है, बाकी एनालाइज कर रहे हैं। अगर आप गौर करें तो उनका नाम सभी का इकट्ठा रिसर्च पेपर में आता है। इसको हम टीम वर्क कहते हैं। ये डेटा इनका प्राइमरी ही रहेगा, अगर वो एक ने रिसर्च की और दूसरे ने पब्लिश, दूसरे ने उसको एनालाइज किया, लेकिन पब्लिश इकट्ठा कर रहे हैं वो, ये फिर भी प्राइमरी है। ये सेकेंडरी कब होगा? किसी का पेपर है, उसमें डेटा है, वो डेटा आप यूज़ करके अपने पेपर के अंदर लिख रहे हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं secondary Data. इसकी एक और एग्जांपल है, पाकिस्तान की मर्दमशुमारी का डेटा या कंसेंसस का डेटा जो है, ठीक है, ये जब आता है तो वो डेटा जो होता है वो secondary Data होता है, क्योंकि गवर्नमेंट बॉडीज़ जो हैं वो उसे कलेक्ट करती हैं, हम उसे यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह केगल के ऊपर सारे का सारा डेटा secondary Data है। इसी तरह गूगल डेटा सर्च के ऊपर इंजन पे जाएंगे, Google data search engine, data search engine, वहाँ पे जो डेटा होगा वो सारा का सारा secondary Data है। सो, ये एक बहुत बड़ी एक आपके पास नीश है अगर आप secondary Data को समझ के अच्छे से उसको यूटिलाइज कर रहे हैं। primary Data पे आपका खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। अगर एक्सपेंसेस की बात की जाए तो primary Data का मतलब ये है कि आपको लैब भी ख़रीदनी पड़ेगी, अगर आपने सर्वे करना है तो आपको लोगों की सैलरीज देने पड़ेंगी, and there are many many resources you have to spend. और अक्सर औकात एक रिसर्च प्रोजेक्ट के ऊपर लाखों में पैसे लगते हैं, पंद्रह पंद्रह मिलियन तक लग जाते हैं एक रिसर्च प्रोजेक्ट में जिसने primary Data जनरेट करना होता है, ठीक है। On the other side secondary Data जो है ये आपको गूगल की दूरी पे पड़ा हुआ है, गूगल पे जाएं, सर्च करें, ले लें, ठीक है। यूसीएल मशीन लर्निंग की लाइब्रेरी जो है वहाँ पे सारा secondary Data पड़ा हुआ है। फिर गिटहब पे बहुत ज़्यादा डेटा पड़ा हुआ है। फिर इसके अलावा आप किसी साइंसदान को बोलें कि यार तुम्हारा डेटा पब्लिश है, पब्लिश डेटा को निकाल के आप उसको दोबारा से डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करके उसको पब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। पब्लिश डेटा से डेटा निकाला और उसको एनालाइज किया, इसको बोलते हैं मेटा एनालिसिस। और इसमें मेरी एक्सपर्टीज़ हैं, if you know, तो मेरे ज़्यादातर पेपर इसी तरह के डेटा पे हैं। You can do a lot of things with this primary versus secondary Data. अब आपको मैं दिखाता हूँ कि प्राइमरी और secondary Data के अंदर हमारे पास जब हम काम कर रहे होते हैं तो कौन-कौन सी ऐसी ऑप्शंस हैं जिनको हम मद्देनज़र रखते हुए प्राइमरी और secondary Data को देखते हैं। Let me share my screen which is here. Yes, पहली चीज़ आप अगर यहाँ पे लिखें ना UCL machine learning repository, machine learning repository, तो आपको यहाँ पे U C, U C I machine learning repository या UCL है, whatever it is, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सारे के सारे डेटा सेट आपके पास आ जाएंगे। फिर एक और जगह पे आपको secondary Data मिल जाएगा, गूगल डेटा सर्च के इंजन पे जाएं, ये सर्च इंजन है, यहाँ पे क्लिक करें आपका सारे का सारा जो है हर किस्म का Data आपको यहाँ से मिल जाएगा। सो ये दो आर्काइव्स ऐसी हैं जहाँ पे Data फ्री में पड़ा है। तो मैं गूगल Data सर्च इंजन को ज़्यादा प्रमोट करता हूँ। आप सिर्फ लिखें कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन लिखें और आपके पास कोविड नाइन्टीन का Data आ जाएगा। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ और आप देखेंगे कि यहाँ पे दुनिया में जितने भी Data सेट पड़े हुए हैं online, most of them are available here. और आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि फ्री वाला लेना है कि पैसों वाला है। तो ये फ्री वाले Data सेट यहाँ पे आ गए, ये सारे कोविड नाइन्टीन के Data सेट हैं, ठीक है। आप किसी पे भी क्लिक करें, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, वो कहता है ये पीडीएफ वगैरह यहाँ पे पड़ी हुई हैं। So you can actually have an idea कि ये Data पड़ा है। यहीं से आप फॉर्मेट सीएसवी वगैरह देख के प्रीव्यू करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। View at Google dot com पे जाएँ और यहाँ से आप Data डाउनलोड कर लें। सो दीज टू थिंग्स, यहाँ पे जैसे ब्राउज Data सेट है यूसीआई का, यूसीआई है not L, so UCI University of California Irvine I think, तो वो उनका Data सेट यहाँ पे पड़ा हुआ है और ये गूगल Data सर्च का है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास काफ़ी ऑनलाइन Data रिपोजिटरीज भी होती हैं गिटहब के ऊपर। सो प्राइमरी और secondary Data की आपको समझ लग गई होगी। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि प्राइमरी और Data, secondary Data को अच्छे तरीके से समझें और फिर आप आगे चलते हैं कि Data कलेक्शन क्यों ज़रूरी है और बाकी चीज़ें क्यों ज़रूरी हैं।